Hello friends, welcome back to Noah's Mum Kitchen. तो आज मैं बना रही हूँ बंगाली स्टाइल की सरसों माछ I mean mustard fish curry, जो कि हम सरसों और जीरा डाल के बनाएँगे। बहुत ही यमी लगती है, बहुत ही टेस्टी लगती है और बंगालियों के हाथ की मछली और चावल तो फेमस है। तो ये मैंने अपनी मम्मी से सीखा है, तो आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ये मैंने दोनों कटोरियों में अलग-अलग मसाले लिए। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा चम्मच सरसों, आधा चम्मच जीरा, कुछ लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च। तो सबसे पहले मैं पहली कटोरी का मसाला बना लेती हूँ, जिसमें मैंने प्याज, अदरक, लहसुन, सूखी मिर्च और डेढ़ चम्मच खड़ा धनिया लिया है। तो इन सारी चीज़ों का हम पेस्ट बना लेंगे। और एक बात, अगर आपको बहुत ही यमी करी खानी है, fish curry, सरसों माछ, तो आप सारा मसाला इसी तरह से पत्थर पे या छोटा वाला जो उखली टाइप का आता है उसमें आप पीस सकते हैं और बहुत ही यमी बनेगा। तो ये वाला जो मसाला है ना, सरसों, जीरा, लहसुन और हरी मिर्च, इसे इतना फाइन पीसना है कि जब आप इसे हाथ में बीच में चेक करें तो बिल्कुल महीन, बिल्कुल दाना नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट पेस्ट होना चाहिए। तो ये इसकी मतलब समझ लो मेन इंग्रेडिएंट है इस रेसिपी का। तो मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है गैस पे और इसको गर्म होने देंगे बिल्कुल अच्छे से। जब ये बिल्कुल अच्छे हीट पे गर्म हो जाए तब इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। यहाँ पे सरसों का तेल ऐड किया है और चारों तरफ से इस तरह से फैला लेंगे। फिर हम यहाँ पे मछली ऐड करेंगे और मछली ऐड करने के टाइम पर हम इसे करीब डेढ़ एक मिनट तक हम इसे पलटेंगे नहीं और इसे इसी तरह से एक साइड से पकने देंगे। और इस समय गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम रख सकते हैं। और यहाँ पर fish को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, डीप फ्राई नहीं करना है, क्योंकि हम ग्रेवी बना रहे हैं। तो हल्का सा शैलो फ्राई करके निकाल लीजिएगा, जिससे ग्रेवी इसके अंदर बहुत अच्छे से जाएगी। तो थोड़ा तेल ज़्यादा था तो मैंने निकाल लिया। और इसमें मैंने कुछ यहाँ पे मेथी दाने डाले और ये प्याज का पेस्ट पहले मैंने डाला है। और फिर जो हमने सारा लहसुन, मिर्ची, धनिया, इन सारा चीज़ का पेस्ट बनाया था, इसको हम डाल के फ्राई कर लेंगे। फिर हम यहाँ पे ऐड करेंगे टमाटर और टमाटर को भी मसालों के साथ भून लेंगे और नमक डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे, कश्मीरी लाल मिर्च, जीरा पाउडर, कोई भी गरम मसाला या चिकन मसाला, मीट मसाला कुछ भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा पानी डाल करके टमाटर को गलने तक पकाएंगे। तो थोड़ा सा पानी डाल करके ढक देते हैं और इसे सॉफ्ट होने देते हैं। तो यहाँ पर ऑयल रिलीज़ हो गया है मसाले के ऊपर, लेकिन इसे हम थोड़ा सा और हमें अच्छे से भून लेना है।
मसाले भुनते वक्त गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखिएगा। अब यहाँ पे जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी ऐड कर दीजिए। मैंने यहाँ पे एक कप और एक चौथाई कप पानी ऐड किया है और इसे उबाल आने का वेट किया है। और फिर हम यहाँ पे अपना fish ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई की थी। और ये जो लहसुन, जीरा, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है, इसे हमें यहाँ पानी में डालना है, ग्रेवी में डालना है। और जो इसका फ्लेवर आएगा ना, आपको मैं बता नहीं सकती हूँ कि ये कितनी टेस्टी लगती है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है सरसों माछ। और ये कोलकाता और, और उड़ी उड़ीसा में इस तरह से बनाते हैं और खाते हैं। और आपके साथ मैंने शेयर किया है, आप भी बनाओ और इन्जॉय करो। और Noah's Mum Kitchen पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करना। और और जब भी आप इस fish curry को, सरसों माछ को ट्राई करना तो प्लीज़ चैनल पर वापस आइएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताना कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार और यमी सी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।